ऐसे दौर में जब एक्शन, खून खराबा और क्राइम के आधार पर बनी फिल्मों की बाढ़ हो, महिलाओं के मुद्दे के नाम पर फिल्म में ज़्यादा से ज़्यादा एक ऐसी स्त्री को चुन लिया जाता है जो पुरुषों की सत्ता में बड़ी मुश्किल से अपना रास्ता बनाती हो। लेकिन अनुभूति कश्यप द्वारा डायरेक्ट की गई फिल्म doctor G का कॉन्सेप्ट चलताऊ फिल्मों से बिल्कुल उलट है। तो आइए देखते हैं फिल्म doctor G अपने दर्शकों को कौन सी और कितनी गोली देने में कामयाब रही है। मैंने इस फिल्म का रिव्यू छः पॉइंट्स बना करके किया है। पहला, कहानी, फिल्म में क्या अलग है, फिल्म कहना क्या चाहती है, फिल्म के सवाल क्या हैं और अंत में कि ये फिल्म देखें कि ना देखें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोस आपको मिलती रहे। नमस्कार, the focal length में आपका स्वागत है। हम सीधे बात करते हैं कहानी की। तो कहानी उदय गुप्ता उर्फ गुड्डू नाम के एक लड़के की है जो हड्डियों का डॉक्टर बनना चाहता है और ये प्रेरणा उसे अपने दद्दा डॉक्टर अशोक गुप्ता से मिली है। अब प्रेरणा को सफल बनाने के लिए जो चीज़ ज़रूरी है वो है पढ़ाई, लेकिन ये पढ़ाई लिखाई छोड़कर गर्लफ्रेंड कहाँ जा रही है, किसके साथ जा रही है और किसके कंधे पर सर रखकर सो रही है, इस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। और इन्हीं सब के चक्कर में इनकी रैंक ऐसी आई है कि इनको हड्डी विभाग में पढ़ाई करने के लिए बहुत दूर का कॉलेज मिलता है, लेकिन ये अपनी अकेली माँ को छोड़कर घर से ज़्यादा दूर नहीं जाना चाहते। बहुत हाथ पांव मारने के बाद जब कुछ नहीं होता है तो मजबूरी में भोपाल मेडिकल कॉलेज के स्त्री रोग विभाग में इकलौते पुरुष के तौर पर दाखिला ले लेते हैं। घर में माँ अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए यूट्यूब पर खाने की वीडियोस बनाकर अपलोड करती है, फेसबुक पर रोज अपनी तस्वीरें डालती है और अब उसने टिंडर भी डाउनलोड कर लिया है। और इन सब कामों में माँ की मदद करने वाला गुड्डू गुप्ता का ही दोस्त है चड्ढी, जो कि उन्हीं के घर पर किराए पर रहते हुए आईएएस की तैयारी कर रहा है। गुड्डू गुप्ता स्त्री रोग विभाग में दाखिला तो ले लेते हैं, लेकिन इस होशियारी के साथ कि यहाँ एब्सेंट होता रहूंगा, पैसे भी मिलते रहेंगे और अगले साल की तैयारी भी करता रहूंगा। पर डॉक्टर नंदिनी इनकी एक भी दाल गलने नहीं देती हैं और सारी स्थितियां इनके जान पर बनाती हैं। कहानी यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, कहानी और भी है, लेकिन इसके लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी, तब पता चलेगा कि क्या ये मेडिकल कैंपस गुड्डू गुप्ता को बेहतर डॉक्टर या इंसान बना पाता है या नहीं। बात करें कि इस फिल्म में क्या अलग है, तो हर बात कहने का एक तरीका होता है जिसको हर फिल्म अलग-अलग तरीके से अपनाती है। इस बात पर ध्यान दें तो इस फिल्म में अपनी बात कहने के लिए जो तरीका अपनाया है वो बिल्कुल अलग है। मुझे ध्यान ही नहीं आ रहा कि मैंने किसी फिल्म में देखा हो कि सीनियर लड़कियां एक जूनियर लड़के की अच्छे से रैगिंग ले रही हों। और फिल्मों की तरह इस फिल्म में महिला पात्रों को एक वस्तु की तरह नहीं रखा गया है, बल्कि हर महिला पात्र एक अलग व्यक्तित्व के साथ उदय के जीवन में संघर्ष की परतें जोड़ती है, चाहे वो जेनी जैकब हो, के एल पी डी हो या उसकी ही माँ शोभा गुप्ता हो। और सबसे बड़ा पॉइंट कि इन सारे मसलों को कॉमेडी के तार में बांधने के बावजूद गंभीरता बनी रही।
बात करें कि ये फिल्म कहना क्या चाहती है, तो फिल्म ने अपना आधार तो मेडिकल का लिया है, उसके बावजूद कहीं से ये आभास नहीं होता है कि ये फिल्म सिर्फ मेडिकल के बारे में बात कर रही है, हमारे तुम्हारे जीवन के बारे में बात कर रही है, ऐसा लगता है। ये महिलाएं ही हैं जो एक आदमी उनके साथ क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है, ऐसे विचारों से खुद को दूर करके अपना एक अलग व्यक्तित्व बना सकती हैं। अशोक गुप्ता का चरित्र दिखाकर फिल्म ये कहना चाहती है कि हमारी इज्जत कितनी खोखली और हल्की होती है कि जब तक किसी को पता ना चले हम बहुत इज्जतदार होते हैं, लेकिन जैसे ही पर्दा हटता है हमें अपनी इज्जत का डर सताने लगता है। आयुष्मान खुराना जो बात लगातार कहते नजर आए हैं कि जो चीज़ हमारे पास है ही नहीं मैं उसका इलाज कैसे करूं, इससे फिल्म ये कहना चाहती है कि तुम हर वो चीज़ कर सकते हो जो तुम करना चाहते हो, बस उसके लिए मेहनत और सही प्रैक्टिस की ज़रूरत है। वैसे तो फिल्म हमारे सामने बहुत सारे सवाल रखती है, लेकिन उनमें से हम कुछ सवाल यहाँ पर प्रेजेंट करेंगे। जैसे सबसे पहला और बड़ा सवाल कि क्या पुरुष स्त्री रोग विशेषज्ञ नहीं हो सकता? क्या एक नाबालिग को, चाहे वो लड़का हो या लड़की, अपने फायदे के लिए उसे लालच दिखाकर गड्ढे में ढकेल देना चाहिए? क्या हम किसी को इसलिए प्यार नहीं कर सकते कि हम किसी की माँ हैं, किसी के पिता हैं? और एक बहुत बड़ा और पुराना सवाल कि क्या एक लड़का और एक लड़की दोस्त नहीं हो सकते? बात करें कि इस फिल्म में क्या अच्छा है क्या बुरा, तो सबसे पहले ऐसी बेहतरीन स्टोरी लिखने के लिए विशाल और सौरभ को बधाई। फिल्म के डायलॉग लिखे हैं सुमित सक्सेना ने, जो कि कमाल है। मतलब एक एक डायलॉग बेहतरीन, कोई डायलॉग फर्जी नहीं लगता है। और इन सबके साथ मिलकर अनुभूति कश्यप ने, मतलब इन चारों ने स्क्रीन प्ले लिखा है और अनुभूति कश्यप ने ही इसे डायरेक्ट भी किया है। अनुभूति कश्यप का डायरेक्शन कमाल है। मतलब मेडिकल कॉलेज के अंदर ही ज़्यादातर फिल्म शूट हुई है, लेकिन आपको कहीं से लोच नहीं लगता। शेफाली शाह और शीबा चड्ढा ने एक बार फिर अपने अभिनय का झंडा गाड़ दिया है। मतलब इन दोनों ने इतना बेहतरीन काम किया है कि इनके हर एक सीन में आपको पलक झपकाने तक का मन नहीं करता। वहीं रकुलप्रीत सिंह का काम ठीक ठाक लगा। इनके साथ ऐसा है कि मतलब इनको देखकर लगता है कि ये एक्टिंग कर रही हैं और बड़े दावे के साथ बताना चाह रही हूँ कि देखो मैं एक्टिंग कर रही हूँ। आयुष्मान खुराना की बात करें तो इन्होंने काम तो ठीक ठाक किया है, लेकिन इनके चेहरे पे जिस तरीके से इमोशन आता है वो हर फिल्म में लगभग सेम ही होता है, जिसकी वजह से ये होता है कि आप कहीं-कहीं भूल सकते हैं कि आप कौन सी फिल्म देख रहे हैं। और अब अंत में बात करते हैं कि इस फिल्म को देखें कि ना देखें। तो अगर आप हत्या, लूटपाट, चाकू, छुरी से बोर हो चुके हो तो ये फिल्म आपको बहुत मज़ेदार लगेगी। हंसते हंसाते कब आपके जहन में अपनी जगह बना लेती है ये आपको मालूम भी नहीं होता। एक लाइन में मैं अगर अपनी बात कहूँ तो ये फिल्म आपको ज़रूर देखना चाहिए। गंभीर मुद्दों को कॉमेडी के साथ प्रेजेंट करना बहुत आसान नहीं होता, जिसमें ये फिल्म सफल हुई है। अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर ये ज़रूर बताइए कि मैं अगली किस फिल्म का रिव्यू करूं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।